प्रणाम sir, hi friends, my name is Ravi Kumar Jatwa. Today my seminar topic is transformation of electromagnetic potential A and electric potential phi, है ना, जो कि सब्जेक्ट इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से है। तो आपको सबसे पहले मैं अवगत करा दूं कि ये मेरा अंतिम एवं लास्ट सेमिनार वीडियो है। यहाँ से मेरा सेमिनार वीडियो क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेमिनार वीडियो। तो transformation of electromagnetic Electromagnetic Potential A and electric potential, है ना, इसको क्या करने हैं, क्वेश्चन को निकालने वाले हैं। तो सबसे पहले इसके लिए क्या करेंगे, लॉरेंस कंडीशन क्या होता है उसको देख लेते हैं ना। तो लॉरेंस कंडीशन है हमारे पास divergence A plus one by C square curly phi by A T is equal to zero. इसको देते हैं equation number one. This equation suggested that we can define a four vector, यानी ये इक्वेशन क्या हमें क्या करता है, सजेस्ट करता है कि ये जो इक्वेशन है क्या है, फोर वेक्टर है। तो चलिए देखते हैं अगला क्या है। A mu is equal to कोष्टक के अंदर है A comma iota phi by C, कोष्टक बंद, इसको देते हैं equation number two. Equation number two क्या है देखते हैं। To the proof that A mu is a four vector, यानी हमें प्रूफ करना है कि ए म्यू क्या है, फोर वेक्टर है। तो चलिए देखते हैं, let us Maxwell field equation, यानी मैक्सवेल फील्ड इक्वेशन की सहायता से हम प्रूफ करने वाले हैं। क्या प्रूफ करने वाले हैं, ए म्यू ये क्या है, फोर वेक्टर है। तो देखते हैं इसको क्या बोलते हैं, देख लेते हैं। सबसे पहले ये है फोर डायमेंशनल डिफरेंशियल ऑपरेटर है, जिसको मैं इसमें सिर्फ ऑपरेटर ही बोलूंगा। तो ये क्या हो जाएगा, फोर डायमेंशनल डिफरेंशियल ऑपरेटर के square A is equal to mu zero J. यहाँ देख लेते हैं म्यू जीरो क्या शो करता है, करंट डेंसिटी, ये क्या है, चार्ज करंट है ना। उसी प्रकार से यहाँ देख लेते हैं Electric Potential के लिए ये है ऑपरेटर के square phi is equal to minus rho by epsilon zero, इसको देते हैं इक्वेशन नंबर फोर, ये है इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। तो this equation can be written as, इस इक्वेशन को हम न्यूमेरिकल रूप में इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, है ना। ये है फोर डायमेंशनल डिफरेंशियल ऑपरेटर के square A one is equal to minus mu zero J one, ठीक है। ये है, इसको देते हैं इक्वेशन नंबर फाइव ए। उसी प्रकार से है अगला है फोर डायमेंशनल डिफरेंशियल ऑपरेटर के square A two is equal to minus mu zero J two, इसको देते हैं फाइव बी। उसी प्रकार से अगला है ऑपरेटर के square A three is equal to minus mu zero J three, इसको देते हैं फाइव सी। अगला है ये वाला लास्ट है ना, जो कि Electric Potential के लिए है। Four dimensional differential operator phi is equal to minus rho by epsilon zero, इसको देते हैं five D. The last equation can be written as, जो हमारे पास ये लास्ट इक्वेशन है इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, जैसे कि फोर डायमेंशनल डिफरेंशियल ऑपरेटर का square A three, A three है ना, is equal to minus mu zero है, तो माइनस म्यू जीरो यहाँ देखिए है ना, इसको सॉल्व करेंगे इस प्रकार से मिलेगा, ये हैगा माइनस म्यू जीरो और जे का वैल्यू क्या हो जाएगा, जे का वैल्यू होता है आयोटा सी रो है ना, यह है जे का वैल्यू। उसी प्रकार से अगर अपन अगला फोर, फोर के लिए फोर Electromagnetic Potential के लिखना चाहेंगे इस प्रकार से लिख सकते हैं। Four dimensional differential operator A four is equal to minus mu zero J four है ना, जे फोर का वैल्यू क्या होता है वही है, है ना, जे का वैल्यू क्या होता है आयोटा सी रो है ना। उसके बाद देखते हैं अगला क्या है, thus complete set equation five is written as, यानी जो इक्वेशन जी पूरा सेट है ना, इसका हम जब सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को तो हमें इस प्रकार से वैल्यू मिलने वाला है। तो जैसे कि ए, क्या मिलेगा value, four dimensional operator, four dimensional differential operator का square A mu is equal to minus mu zero J mu है ना, जे क्या है इंटीजर नंबर क्या करता है शो करता है, तो इसको देते हैं अपन इक्वेशन नंबर सिक्स। अगला क्या है, अगला है now a four dimensional differential operator is Lorentz invariant and J mu is a four vector, A mu must be four vector, this four vector is no a four vector potential और Electromagnetic फोर पोटेंशियल है ना। तो इसको हम देखेंगे किसकी सहायता से, ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन लॉ की सहायता से हम देख इसको क्या करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं। तो ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन लॉ क्या है हमारे पास, ये है A prime mu is equal to alpha mu V A V है ना। उसके बाद क्या है, जब इसका वैल्यू लिखेंगे तो इसका वैल्यू के, किस रूप में आता है, मैट्रिक रूप में आता है। जब ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन लॉ पढ़ेंगे तो इसका वैल्यू इस प्रकार से आता है, वहाँ देख लेंगे है ना। तो मैं इसको डायरेक्ट वैल्यू लिख देता हूँ, Alpha mu V is equal to क्या होता है इसका वैल्यू मैट्रिक के अंदर है ना, gamma zero zero iota beta gamma zero one zero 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 one zero minus iota beta gamma zero zero gamma है ना। इसको देते हैं इक्वेशन नंबर सेवन भी, ये है क्या है अपन का सेवन ए है ना। तो आ, अगर इस मैट्रिक को अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये मैट्रिक क्या है, जैसे कि ये है अल्फा वन वन है ना, इसको क्या लिखते हैं वन वन, मैट्रिक क्या लिख सकते हैं, मैट्रिक फॉर्म होता है जानते हैं अपन, one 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 two one three one four है ना। उसी प्रकार से टू वन ये हो जाएगा two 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 three two four है ना, इसके लिए हो जाएगा थ्री वन, उसी प्रकार से ये हो जाएगा, अगला हो जाएगा four one four two four three four four है ना। तो देखते हैं अगला क्या है, जब इसको सॉल्व करेंगे तो इस प्रकार से आएगा, ये हो जाएगा अल्फा है ना, alpha one one, alpha one one के लिए ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा Electromagnetic Potential को शो करता है ए वन है ना, तो प्लस प्लस है ना, दूसरा के लिए हो जाएगा इसके लिए alpha one two one two हो जाएगा ये, उसी प्रकार से Electromagnetic Potential दूसरा टू हो जाएगा ए टू, मैं डायरेक्ट इसको बोल दे रहा हूँ है ना, plus alpha one three one three के लिए हो जाएगा ए थ्री प्लस इस चौथा ये हो जाएगा alpha alpha one four alpha one four A four है ना, ए फोर, इस प्रकार से अपन लिख सकते हैं। जब यहाँ ये वैल्यू को पुट करेंगे तो क्या वैल्यू मिलने वाला है अपन को, A prime one is equal to, इसका वैल्यू क्या है, अल्फा वन वन का वैल्यू क्या है, गामा है ना, तो गामा लिख दिए, ठीक है। यहाँ क्या है ए वन है तो ए वन प्लस उसी प्रकार से ये दोनों का वैल्यू क्या मिलने वाला है, ये अल्फा वन टू और वन थ्री का वैल्यू क्या मिलने वाला है, जीरो मिलने वाला है, तो इसको डायरेक्ट जीरो जीरो लिख देता हूँ प्लस। अब देखते हैं लास्ट वाला है ना, ये लास्ट वाला देख लेते हैं, तो लास्ट वाला क्या है, आ, अल्फा वन फोर का वैल्यू क्या है, अल्फा वन फोर का वैल्यू हमारे पास ये है आयोटा बीटा गामा है ना, तो आयोटा बीटा गामा लिख दिए। उसी प्रकार लास्ट क्या है ए फोर, तो ए फोर है ना। अब देखिए ये दोनों का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ तो जीरो हो जाएगा, तो इसको कोई भी सॉल्व होने वाला है नहीं है ना, इसको जीरो ही लिख देते हैं तो जीरो हो गया इसको वैल्यू है ना। अब सॉल्व होगा हमारे पास ये दोनों वैल्यू, ठीक है, इसको लिख लेते हैं अपन। यहाँ देखिए ये गामा और ये गामा दोनों सेम है ना, तो इसको क्या कर लेते हैं कॉमन निकाल लेते हैं, कॉमन निकालिए यहाँ, तो कॉमन ने बाहर आ गया, तो यहाँ क्या बचा A one A one plus, ठीक है, प्लस उसी प्रकार से ये बाहर तो निकल गया गामा है ना, तो क्या बचेगा यहाँ iota beta A four, iota beta A four है ना। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें इस प्रकार से वैल्यू मिलने वाला है, तो देख लेते हैं ए वन है ना, ए वन आयोटा और बीटा का वैल्यू होता है, बीटा का वैल्यू होता है भी बाई सी और ए फोर का वैल्यू होता है आयोटा फाई बाई सी, है ना। ये हो गया बाई इस पूरा का बाई बटा में है, पूरा का बटा में है, करली करली के अंदर में है वन माइनस बीटा स्क्वायर, है ना। जब ये वाला वैल्यू इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यानी आयोटा, ये आयोटा के साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या होता है, आयोटा की स्क्वायर हो जाएगा, आयोटा की स्क्वायर हो गया है ना, तो आयोटा का स्क्वायर क्या होता है, ये होता है माइनस वन होता है, तो ठीक है माइनस वन होगा, तो यहाँ लिख देते हैं, ठीक है माइनस वन, तो माइनस वन का माइनस हो जाएगा यहाँ, ठीक है। फिर भी है तो भी इसका जब मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, सी का स्क्वायर ये आ जाएगा फाइव, ठीक है, यानी पूरा वैल्यू क्या आ जाएगा ये ए प्राइम, ठीक है, one is equal to A one, A one आ गया है ना, जब इसका मल्टीप्लाई किए तो क्या हो आ जाएगा, आइटा की स्क्वायर क्या होता है माइनस वन होता है, तो माइनस अपन लिख दिए यहाँ, फिर भी तो भी है ना, इसका मल्टीप्लाई ये हुआ तो सी का स्क्वायर ये हो जाएगा फाइव, फाइव है ना, फाइव फाइव है तो पूरा का बटा क्या है करली के अंदर क्या है वन माइनस बीटा स्क्वायर, तो बीटा स्क्वायर है ना, इसको देते हैं क्वेश्चन नंबर एट ए, है ना। उसी प्रकार से अगला वैल्यू हम अपन इसी रूप में सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा ये है ना, जैसे कि ए टू के लिए prime A prime A two के लिए क्या होगा वैल्यू इस प्रकार से सॉल्व होगा। जैसे कि ये दूसरा वाला हो गया है ना, इसको टू वन देते हैं, इसको टू टू देते हैं, इसको टू थ्री देते हैं, इसको क्या देते हैं टू फोर देते हैं ना। उसी प्रकार से यहाँ अपन वैल्यू कैलकुलेट करने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं, तो देखते हैं ये, ये हो जाएगा alpha two one two one हो गया है ना। उसी प्रकार से वन हो गया, यहाँ लिखें इस फॉर्म में लिखें तो ए वन हो गया प्लस इसके लिए हो जाएगा A two two, A two two है ना, यहाँ लिख दिए ए टू प्लस ये हो जाएगा अल्फा टू थ्री, तो ये हो जाएगा अल्फा टू थ्री है ना, ए थ्री हो जाएगा प्लस अल्फा टू फोर, इसके लिए हो जाएगा टू फोर ए फोर है ना। उसी प्रकार से क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू क्या है जीरो है तो जीरो लिख दिए प्लस इसका यहाँ देखते हैं A sorry alpha two two का वैल्यू क्या है वन है तो यहाँ वन लिख दिए dot A two, A two है तो प्लस इन दोनों का वैल्यू क्या है यहाँ देख लें जीरो है तो यहाँ जीरो है ना, तो इसका क्या मिलने वाला है अपन को, जब इसको सॉल्व करेंगे तो सिर्फ ओनली ए टू ही आएगा है ना, तो A prime two is equal to A two आएगा। इसको ले देते हैं क्वेश्चन नंबर एट बी है ना।
अगला हो जाएगा उसी प्रकार से यहाँ देख लेते हैं ना, आ, जब ए प्राइम थ्री को सॉल्व करेंगे तो इसका क्या वैल्यू आएगा, इसका देखिए है ना जीरो जीरो वन, यानी तीसरा वाला जो वैल्यू है ये वाला है ना, क्या आएगा ये वाला में, ये तो ये क्या हो जाएगा A three, sorry three one three two and three, three four क्या है ना, ये देखिए ये क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ जीरो जीरो जीरो, यानी तीसरा वाला जो वैल्यू है ए थ्री थ्री है ना, इसका क्या मिलने वाला है, यहाँ देखते हैं जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ वैल्यू को रखेंगे, ए थ्री का वैल्यू क्या है जीरो है, जीरो है, है ना, इसके दोनों का जीरो हो गया, तो थ्री में क्या है वन है, तो वन है तो इसको वन को लिख दिए यहाँ है ना, ये चौथा क्या है जीरो है तो जीरो वैल्यू, यहाँ देखिए जीरो है ना, तो ये तो पूरा पूरा जीरो हो जाएगा, ओनली ये मिलने वाला है अपन को है ना। तो A prime three is equal to क्या मिलेगा, ए थ्री आएगा, तो इसको लिख दें क्वेश्चन नंबर दे देते हैं एट सी है ना। जब चौथा को सॉल्व करेंगे है ना, चौथा वाला सॉल्व करेंगे, लास्ट वाला सॉल्व करेंगे तो यहाँ देख लेते हैं इसको इस प्रकार से मिलेगा alpha four one A one plus alpha four two A two plus alpha four three eight three plus alpha four four A four है ना। जब इसका वैल्यू रखेंगे तो देखते हैं अल्फा फोर वन के वैल्यू क्या है, माइनस आयोटा बीटा गामा है ना, तो इसको मैं लिख देता हूँ डायरेक्ट यहाँ minus iota beta gamma A one है ना, ए वन हो गया। उसी प्रकार से देखते हैं फोर टू का वैल्यू क्या है, फोर टू का वैल्यू क्या है जीरो है। उसी प्रकार देखते हैं फोर थ्री का वैल्यू क्या है जीरो है, जीरो है ना, तो ये क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा zero A two A two है ना, ये हो जाएगा फोर थ्री का वैल्यू क्या है जीरो है, तो जीरो ए थ्री हो जाएगा। और लास्ट वाला देखते हैं अल्फा फोर फोर का वैल्यू क्या है, अल्फा फोर फोर का वैल्यू ए है, गामा है ना, तो गामा लिख दिए यहाँ देखिए, यहाँ देखिए गामा लिख दिए है ना, gamma dot A four, A four है ना। जब इसको हम सॉल्व करेंगे, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या वैल्यू मिलेगा अपन को, यहाँ देखिए सबसे पहले का बार और ये तो वैल्यू जीरो हो गया, जीरो होने के बाद यहाँ देखिए ए गामा, अब यहाँ का गामा सेम है, इसको कॉमन निकाल दिए, इसको क्या है प्लस में है वाला देखिए, तो इसको पहले लिख देता हूँ मैं है ना, प्लस में है तो ए फोर पहले लिख दिए अपन को, और उसके बाद है माइनस, यहाँ देखिए माइनस है तो माइनस आयोटा बीटा गामा बाहर निकाल दिए हैं, बचा क्या है अपन के पास ए वन बचा है, है ना, ए वन है, सॉरी ए वन, ए वन है, ए वन, इसको देते हैं इक्वेशन नंबर एट डी, ठीक है। जब इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो जे हम पहले से पता है कि, अ, प्राइम ए सॉरी हमें पहले से पता है कि प्राइम ए फोर का वैल्यू क्या होता है, आइटा फाई बाई सी होता है ना। उसी प्रकार से हम ए फोर का वैल्यू यहाँ लिखे हैं, है ना। अब ए फोर का वैल्यू यहाँ भी लिख दिए, ये इसका वैल्यू होता है ना, ए फोर का वैल्यू हो गया iota phi C minus, minus है तो माइनस आइटा, है ना। इसका वैल्यू क्या होता है, इसका वैल्यू है we by सी, है ना। ये हो गया ए वन, तो ए वन है ना, यहाँ लिख दिए। पूरा का बटा है कली में वन माइनस बीटा स्क्वायर, है ना। अब देखिए यहाँ से देखिए ये वाला वैल्यू आयोटा सी है ना, यहाँ से आयोटा सी यहाँ से कॉमन लेंगे तो यहाँ आ जाएगा, है ना। यहाँ से इसका डिवाइड करेंगे इसके साथ तो ये कट जाएगा। तो कटने के बाद अपन को क्या मिलेगा, फाई, फाई का प्राइम है ना, is equal to यहाँ क्या मिलेगा, ये है ना, ये रहेगा, क्योंकि ये आइटा बाई सी और आइटा ये बाई क्या आ गया है, कॉमन आ गया है, तो सिर्फ यहाँ क्या मिलने वाला है अपन को, आई फाई मिलेगा माइनस भी है ना, बाहर आ गया है भी, भी ए वन, ए वन पूरा का बटा क्या है, पूरा का बटा है करनी में वन माइनस बी का स्क्वायर, है ना। तो अपन के पास सभी का वैल्यू निकल गया है ना, Electromagnetic Potential का वैल्यू निकल गया, उसके बाद ये है Electric Potential है ना, इसका भी वैल्यू निकल निकल गया। तो अब देखते हैं क्या बोलते हैं, thus the transformation law for electromagnetic potential A and electric potential phi are written है ना। जो अपन वैल्यू निकाले हैं ना, उस वैल्यू के क्या कर रहे हैं यहाँ लिख रहे हैं। तो ए प्राइम वन का वैल्यू क्या मिला था अपन को, A one minus V by C का स्क्वायर फाई है ना, पूरा का बटा क्या मिला था, वन करनी सॉरी करनी वन माइनस बीटा का स्क्वायर। उसी प्रकार से ए टू का वैल्यू क्या मिला था, तो ए टू का वैल्यू मिला था A sorry prime A two का वैल्यू क्या मिला था, A two, prime A three का वैल्यू क्या मिला था, ए थ्री है ना। उसी प्रकार से ये लास्ट वैल्यू मिला था Electric Potential के लिए, फाई का प्राइम है ना, is equal to phi minus V one, ये देखिए वाला वैल्यू है ना, पूरा, पूरा बटा पूरा करनी one minus beta square, one minus beta square. तो और क्या है last, the inverse transformation for electromagnetic potential A and phi are obtained replacing V by minus V, यानी यहाँ जहाँ भी V है ना, प्लस भी है, वहाँ क्या करना है अपन को, माइनस we से रिप्लेसिंग करना है। तो चलिए रिप्लेसिंग करते हैं, ठीक है, माइनस we से। तो देखते हैं यहाँ तो देखिए यहाँ देखिए लास्ट वाला, जब इसको हम माइनस भी से रिप्लेसिंग करेंगे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, मैं पहले से माइनस है ना, तो माइनस भी से रिप्लेसिंग करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए माइनस माइनस यहाँ प्लस हो गया, ठीक है, प्लस हो गया, ये तो ऐसे ही रहेगा वैल्यू। और लास्ट इसको देखते हैं प्राइम वाला है ना, ये वाला वैल्यू, जब इसको हम यहाँ देखिए है ना, यहाँ माइनस है, यहाँ माइनस है, है ना, prime minus sorry five minus V one V A one है ना, तो रिप्लेसिंग करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो देखिए phi is equal to prime, phi prime minus है वहाँ तो प्लस हो जाएगा वी ए प्राइम वन है ना, पूरा बटा क्या है, ए, करनी में वन माइनस बीटा स्क्वायर। तो इसको देते हैं इक्वेशन नंबर नाइन। तो फ्रॉम इक्वेशन नंबर एट यानी इक्वेशन नंबर एट ये वाला और इक्वेशन नंबर नाइन ये वाला है ना, इक्वेशन नंबर नाइन ये वाला क्या है, represent required transformation for four vector. यहाँ से रिप्रेजेंट करता है, क्या वो रिप्रेजेंट करता है, फोर वेक्टर पोटेंशियल, ठीक है। यहाँ अपन का ये सेमिनार वीडियो कंप्लीट होता है। यह है पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन। किसका कंप्लीट सॉल्यूशन है, transformation of electromagnetic potential and electric potential का। तो थैंक यू, धन्यवाद। आई होप आपका, आपको ये वीडियो समझ आया होगा। Thank you.